अस्सलाम वालेकुम, my name is Faisal Chaudhary, आप देख रहे हैं CAR MAINTENANCE। आज आप ये चीज़ें देख के समझ तो गए होंगे कि ये किसके मुतालिक टॉपिक है आज। जी हाँ, जैसे कि आपने समझा है वैसे ही उसी चीज़ के मुतालिक टॉपिक है कि Wiring Diagram कैसे आप चेक कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में आप मुकम्मल इंफॉर्मेशन हासिल करें, कैसे इसके बारे में आप रीडिंग कैसे इसको रीड कर सकते हैं, कैसे Wiring Diagram चेक कर सकते हैं, चाहे किसी भी गाड़ी हो। ये एग्जाम्पल के तौर पे मेरे पास आज carola की wiring है। तो सबसे पहले जो दोस्त अब आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्लीज़ प्रेस कर लीजिएगा ताकि नए आने वाली नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। और उसके बाद एक ईमानदारी से एक बात करने वाला हूँ, अगर आपको ईमानदारी से अगर ये वीडियो अच्छी लगी और अगर आपको इससे कुछ फ़ायदा हासिल होता है तो इसको लाइक कीजिए। लाइक के साथ आपका कुछ नहीं जाता, लेकिन यूट्यूब वीडियो आगे प्रमोट करता है और ज़्यादा लोगों तक इसकी रसाई होती है, ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा हासिल करते हैं। क्योंकि ये वीडियो जितनी मैं मेहनत करता हूँ उस हिसाब से ये वीडियो तक लोगों तक नहीं पहुँच सकती, तो इसलिए मेरी मेहनत बेकार हो जाती है। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें, फिर ज़्यादा मज़ा आता है, ज़्यादा वीडियोज़ बनाया करूँ। अभी इतना मज़ा नहीं आता क्योंकि कुछ लोग इतने ज़्यादा लोग नहीं हैं इस पर। तो ये चीज़ है, इसके लिए मैं आपको एक मेहनत बताने चाह रहा हूँ। सबसे पहले ऑल diagram, क्योंकि मेरे पास गाड़ी नहीं थी, मतलब ऑल डाटा नहीं था, मैं पाकिस्तान में हूँ, तो ये सबसे पहले मुझे डाउनलोड करना पड़ा। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद मैं प्रिंट ऑफिस में गया, मतलब दुकान पे गया, उधर से प्रिंट आउट निकाला कलरफुल, पहले ब्लैक निकाला, ब्लैक से समझ नहीं थी आ रही, आप मुझे तो समझ आ जानी थी लेकिन आपको समझ नहीं थी आनी, तो इसलिए फिर मैंने कलरफुल प्रिंट निकाला। कलरफुल प्रिंट निकालने के बाद ये चीज़ है कि अभी इस पे वीडियो बनाता हूँ, चलो टाइम ज़ाया हो रहा है। उसके बाद मैंने कुछ दिन पहले, दो, एक दो दिन पहले लाइव सेशन किया था, तो आप चैनल पे जाके सारी वीडियोस देखा करें, सारी वीडियोस आपके लिए ही हैं, इन्फॉर्मेशन वाली हैं। अगर तो आप नए बंदे हैं, चैनल पे नए हैं या चैनल इस मतलब फील्ड का काम सीख रहे हैं इलेक्ट्रिशियन का, तो आप सारी वीडियो को विजिट किया करें ताकि आपके माइंड में मतलब ये चीज़ें छप जाएं। यानी आपको कोई इसके मुतालिक आपके पास काम नहीं आ रहा, लेकिन दोबारा जब आएगा तो आपके पास इंटरनेट नहीं महफूज होगा, यानी इंटरनेट नहीं है तो फिर कहाँ से आप ढूंढेंगे, या कस्टमर आपको टाइम नहीं देता। तो इसका मतलब है कि इसका मतलब ये है कि आपको वो चीज़ परफेक्ट, यानी परफेक्ट तरीके से माइंड में हो तो जब काम आए तो उस हिसाब से आप काम कर लें। ठीक है, और ये टॉपिक की तरफ, ये मेरे पास wiring है। ठीक है, जैसे ऑल डाटा में होती है पेज वन पेज टू, जैसे कि ये पेज लिखे हुए हैं सिक्सटी नाइन, यानी ये देखिए उर्दू में हम बात करते हैं, तिरसठ है नंबर इसका, उनसठ है, आ, मतलब आपने मतलब मिसाल के तौर पे आपको एक चीज़ बता दूं, इसकी एक मेन जो चीज़ है लोग गलती करते हैं, इसको एक परफेक्ट तरीके से, मतलब इसकी एक ना परफेक्ट तरीके से इसको एक सम, मतलब लगाना पड़ता है। आपको पता होना चाहिए पेज वाइज कैसे होता है। आप लोग समझते हैं यार ये पेज है, ये पेज है, मतलब मिसाल के तौर पे उनसठ है, उसके बाद एक सेकेंड, अगर ये साठ है तो आपको कैसे समझ लगेगी कि ये उनसठ है, उनसठ के बाद wiring कहाँ गई। इसको एक मुकम्मल तरीके से आपको लगाना चाहिए। अगर आप तो प्रिंट नहीं निकालते, लेकिन मैं प्रिंट निकाल के आपको जैसे मैं समझता हूँ, अगर मेरे पास wiring हो तो मैं उस हिसाब से लैपटॉप पे, कंप्यूटर पे उसके पेजेस स्क्रीनशॉट लेके तो उसको सामने निकाल के तो फिर मैं देखता हूँ, तो इससे मुझे समझ आती है। एक सेकंड ज़रा वीडियो को मैं होल्ड करता हूँ, इसको थोड़ा सेटअप करके फिर आपको दिखाता हूँ ये कैसे काम होता है, कैसे। तो मुकम्मल तो नहीं मैं बता सकूंगा क्योंकि इसको पढ़ने के लिए एक चीज़ मैं बता दूं, इसको पढ़ने के लिए एक इसकी एक ट्रिक की ज़रूरत पड़ती है। ट्रिक मतलब इसकी नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है। इसमें डाइवर्ट किस किसे बोला जाता है, हर चीज़ सेंसर, हर चीज़ के मुतालिक, यानी ए, मतलब मिसाल के तौर पे फ्यूज़, हर चीज़ की अलग से एक diagram बनी होती है। जैसे कि इसका सिंबल क्या है, ये सिंबल बना हुआ है इसका मतलब क्या है, इस सिंबल का मतलब क्या है। ये चीज़ें इंशाल्लाह अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको दो कम से कम एक थाउजेंड यानी एक हज़ार लाइक इस पर आ जाते हैं तो आप मुझे कमेंट में लाइक को छोड़ें, आप कमेंट ज़्यादा इसमें ज़्यादा कमेंट करेंगे तो इंशाल्लाह इस पे सेशन में स्टार्ट करूंगा कि स्टेप बाय स्टेप इसमें मेरे ख्याल में पचास वीडियो पे काम हो जाएगा। पचास वीडियो में आपको मुकम्मल किसी भी wiring की समझ आ जाएगी कि आपके पास ऑल डाटा wiring हो तो आपको कैसे समझना पड़ेगा। आपको ऐसे पकड़ेंगे तो आपको ऐसे समझ आ जाएगी ये चीज़ क्या है, ये चीज़ क्या है, ये चीज़ क्या है, जो नए बंदों को नहीं समझ आएगी। तो मैं इंशाल्लाह ये सीधा चलता हूँ, नॉर्मल कॉम्प्लिकेटेड नहीं, इसमें वीडियो में नहीं ज़्यादा करते, ये नॉर्मल सा बताते हैं जो आपके नॉर्मल लाइफ में यूज़ होता है वो वीडियो बनाता हूँ। दो सेकंड दो तीन मिनट में दोबारा बैक आता हूँ। इसी वीडियो में मैं दो तीन मिनट बाद आता हूँ, वीडियो तो ज़ाहिर स्टॉप हो जाएगी। जी हमेशा कोई भी Wiring Diagram हो तो चाहे आपके मोबाइल में है, चाहे आपके सेटअप में है, मतलब पीसी में है या कहीं भी है, तो आपको इस हिसाब से उसकी एडजस्टेबल करनी चाहिए। ठीक है, आपको इस हिसाब से इसको एडजस्ट करना चाहिए कि मिसाल के तौर पे ये देखें, ये है अट्ठावन नंबर, ये उनसठ नंबर, साठ, इकसठ, बासठ, ये चौंसठ नंबर है। मैं सिर्फ इतने ही पेज इसको कॉपी कर सका हूँ। ये देखें, ये सिक्सटी फोर यानी चौंसठ नंबर तक मैं इसको कॉपी कर सका हूँ, यानी प्रिंट आउट निकाल सका हूँ, ताकि मेरा काम था मैं पूरी गाड़ी की wiring नहीं आपको बतानी। ये काफ़ी वीडियो पहले भी लंबी हो चुकी है, ठीक है, लोग वीडियो ज़्यादा देखते नहीं हैं लंबी, तो इसलिए ये शॉर्ट सी मैं एक वीडियो बना रहा हूँ सिर्फ आपको उन बाइक का मतलब चीज़ यानी उनकी गिला दूर करने के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। अगर आप इसमें कमेंट, इस वीडियो में कमेंट करेंगे तो मैं इंशाल्लाह एक प्रॉपर एक वीडियो बना दूंगा जिसमें बेसिक से स्टार्ट करेंगे हम और पूरा wiring पे। अगर इस पे भी आप जानना चाहेंगे ये चीज़ में तो इंशाल्लाह इस पे भी वीडियो मुकम्मल बनाएंगे। सबसे पहले ये नॉर्मल सी वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपका रिस्पॉन्स कैसा आ रहा है इस वीडियो पे, ताकि जो चीज़ आप लोग पसंद करेंगे हम उस पर वीडियो बनाएंगे। जो चीज़ आप मतलब पाकिस्तान में यही सिस्टम है और लोगों का यही सिस्टम है कि लोग जो चीज़ सर्च करते हैं वही देखते हैं, ठीक है।
ये चीज़ है, ये इंजन कंट्रोल मॉड्यूल है, ये carola गाड़ी का, ठीक है, 2004 मॉडल, यानी पुराना मॉडल है, ठीक है, जो मुझे मिली यही है, ठीक है। ये तरीकाकार आपको इस चीज़ के लिए एक चीज़ बता दूं कि ये wiring है diagram में। एक चीज़ सबसे पहले हम चीज़ इसमें हर एक Wiring Diagram में ये आपको चीज़ें दी जाती हैं जिसमें इंग्लिश में सब कुछ लिखा हुआ है, आप देख लें ये चीज़ें लिखी हुई हैं कि ये यानी आपको नॉलेज जैसे मैं बताता हूँ ये इंग्लिश में लिखी हुई हुई हैं, अगर आप इंग्लिश पढ़ सकते हैं तो ये इसकी डिटेल है, ये भी हमारे काम की नहीं है, ये आपने पढ़ना हो तो आप पढ़ दें। और दूसरे नंबर पे एक चीज़ है कि ये पूरी की पूरी पीडीएफ फाइल मैं लिंक इसका लगा दूंगा, यानी आप इसको डाउनलोड करके आप सामने रख के बार बार चेक करेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। ये इसमें भी लिखा हुआ है इग्निशन वन टू थ्री, यानी हर चीज़ इसमें भी लिखी हुई है, अगर आप इसमें भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें हम साइड पे करते हैं। उसके बाद आ गया ये तीन पेज, ठीक है, जो मैं हिंट के तौर पे आपको चीज़ें एक समझाने जा रहा था कि जो मैं पहले बात कर रहा था कि आपको एक रूल के मुताबिक, ये देखें ये सर्विस हिंट है। मिसाल के तौर पे अगर आप डायरेक्ट उसमें जाना चाहते हैं तो ये देखें ये क्या है, five three close with start running and engine, यानी फाइव थ्री नंबर है, इससे क्लोज और स्टार्ट यानी क्लोज होती है ये रनिंग। फाइव थ्री हमें कहाँ से मिलेगी, ये देखें ये कहाँ लिखा हुआ है, क्लोज एंड ओपन रिले, ये जो मेन रिले होती है, ठीक है। ये देखें क्लोज एंड ओपन रिले में फाइव थ्री जो मेन है स्विच के साथ ऑन होता है, इस हिसाब से इसमें रीडिंग लिखी हुई है, ठीक है। उसके साथ ये देखें, मैं wiring की बात, यानी कुछ लोग बोलेंगे हमें wiring बताया बताओ, अगर आप ये नहीं समझना चाहते, ये समझाने के लिए सिर्फ बता रहा हूँ क्योंकि भाई का मतलब यही था कि आप बताएं, अगर आप नहीं तो थोड़ी सी वीडियो आगे निकाल दें, वो चीज़ें देख लें। ये देखें ये इंजन कूलिंग टेम्परेचर के हिसाब से कितना कूलिंग होना चाहिए, ये चीज़ें हैं, बैटरी की वोल्टेज, हर चीज़ इसमें मेंशन की जाती हैं, आप आराम से देखेंगे तो आपको ईजिली समझ आ जाएगी। ये भी ये एक चीज़ होगी। उसके बाद ये देखें ये बॉडी पार्ट है, हर एक Wiring Diagram में ये चीज़ें ज़रूर होती हैं, ठीक है। ये देखें पार्ट की लोकेशन है, ये पार्ट नंबर कहाँ है, ए टू कहाँ है, दूसरा कहाँ है, ये पार्ट नंबर है ए टू ए वन थ्री, सब कुछ लिखा हुआ है, लेकिन अगर आपको ज़रूरत नहीं, हम इस पर नहीं जाते, लंबी हो जाएगी वीडियो। रिले ब्लॉक ये देखें जहाँ वन नंबर लिखा हुआ है, ट्वेंटी टू सी पेज, यानी ये देखें आप अगर शॉर्ट सिर्फ होता है ना कि बुक के फर्स्ट पे आपको एक चीज़ें नज़र आती हैं जो आपको डायरेक्ट उसी जगह पे ले जाती हैं। यानी आप ये देखें अगर आपने इंजन ब्लॉक रिले और ब्लॉक देखना है तो पेज नंबर ट्वेंटी टू पे देख लें। थ्री नंबर है कि राइट साइड ऑफ पैनल की आप चीज़ देखना चाहते हैं तो पेज नंबर ट्वेंटी एट पे देख लें। ये चीज़ें हैं, यही है हर चीज़ में, हर एक Wiring Diagram में ऐसा ही होता है, यानी सी पेज। और उसके बाद अगर आप ग्राउंड पॉइंट देखना चाहते हैं जिसको अर्थ बोला जाता है, लेफ्ट साइड सिलेंडर हेड है, तो ये पेज नंबर ट्वेंटी थर्टी एट पे देख लें, ये चीज़ें हैं। हर चीज़ के बारे में इंजन वायर्स हर चीज़ के बारे में उन्होंने बताया होता है कि ये चीज़ें हैं, आप जो अगर शॉर्टकट देखना चाहते हैं तो उस पेज पे देख लें। ठीक है, हम वीडियो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। ये समझिए कि गाड़ी की इंजन की wiring है, ठीक है, ये इंजन की wiring है, ये पूरी समझिए मैंने इंजन की wiring बिछा दी है। ठीक है, आपको शॉर्ट सी चीज़ें बताते हैं। ये देखें, ये है आपकी बैटरी है। आपको मैं मेन चीज़ है कि सिर्फ समझाने की बात कर रहा हूँ कि आपने इसको कलर कोड कैसे समझना है, क्या आपको क्या तरीका है, कैसे आपको पता चलेगा, ये चीज़ है। ये देखें, ये बैटरी है, ये बाकायदा तौर पे हर चीज़ के ऊपर लिखा होता है। एफ डी मेन, ये देखें, ये तीस नंबर का फ्यूज़ लगा होता है मेन। ये देखें पंद्रह नंबर ई एफ फ्यूज़, ठीक है, ई एफ आई। ये देखें, आपको जो आपको अभी समझ आती है, जो मैं पेज एक साथ लगाए हैं ताकि आपको इजीली समझ आ जाए, अभी आपको समझ आएगी। ये देखें ई एफ आई फ्यूज, सिर्फ मैं आपको बताता हूँ ये wiring कहाँ जा रही है। ये वायर घूमते घूमते नेक्स्ट पेज में जाते जाते इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में, यानी ई सी एम में, ये देखें बैटरी लिखा हुआ है। इसके साथ ये देखें कलर कोड लिखे होते हैं, रेड एंड वाइट, ठीक है, ये भी रेड एंड वाइट, क्योंकि मैंने इसको प्रिंट आउट मतलब कलरफुल ही निकाला है, लेकिन उस हिसाब से नहीं जो मोबाइल में या पीसी में नज़र आते हैं वो कलर ग्राउंड नहीं है। उसे क्या होता है कि आप जूम करके देख लेते हैं तो आपको इजीली समझ आता है। ये देखें इसके अंदर वाइट एक लाइन है, लेकिन मेरे ख्याल में मेरा थोड़ा सा शेडो आ रहा है तो ये वाइट है, ठीक है। ये चीज़ें हैं, ये ई एफ आई का फ्यूज़ है, ये सीधा ई सी एम में जा रहा है, ठीक है। इसके बाद ये बैटरी की वायर निकल रही है जो फ्यूज़ के साथ कनेक्ट होकर सीधा इग्निशन स्विच, जिसको चाबी स्विच बोला जाता है, ये चीज़ है। इधर से वायर निकल रही है, एक ब्लैक निकल रही है, एक रेड निकल रही है, ठीक है। ये हाली रेड है तो रेड ही लिखा हुआ है, ठीक है। ये जंक्शन में जा रही है। ये देखें, ये चीज़ wiring, इसको मेन मकसद था कि पढ़ने के लिए आपको प्रॉपर दिमाग की ज़रूरत पड़ती है कि वायर एक एक वायर को देखना, ये थोड़ा सा दिमाग वाला काम है। अगर आपने ईसीएम के रिलेटेड देखनी है तो ये देखें, ये देखें, ये हम इसको, ये देखें ई एफ आई रिले, यानी ये देखें ई एफ आई रिले जो कॉइल के अंदर आपको पता है करंट जाती है, आपको सबको पता होगा कि carola में बाहर भी आती है, हर गाड़ियों में, कहीं में toyota गाड़ी में या हर गाड़ी में आती है, लेकिन ई एफ आई रिले का नाम यानी toyota में इस्तेमाल किया जाता है चूँकि carola है। तो ये देखें इसकी वायर, ये आउटपुट है, ये ब्लैक कलर की निकली है, ये देखें ब्लैक कलर की निकली है, ब्लैक कलर की घूमती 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 और जगह पे भी जा रही है, लेकिन ये देखें घूमती हुई इधर से, ये देखें इग्निशन कॉइल्स हैं, इग्निशन कॉइल के अंदर अटैच हो चुकी है, ये देखें।
यानी इग्निशन कॉइल्स के अंदर ये देखें बी प्लस के नाम से बैटरी चली गई। ये देखिए ये ग्राउंड है, ये देखें कॉइल्स में ये wiring है, ठीक है, ये बी प्लस है, ये ग्राउंड आ गई, ठीक है। उसके बाद चार वायर की कॉइल होती है, जैसे कि toyota, yaris, विड्स, बिल्टा, यानी हर चीज़ में ये चार किस्म की carola, हाईलक्स, we go डाला जिसको बोला जाता है हाईलक्स, यानी सब में तकरीबन चार वायर्स की ही wiring इस्तेमाल की जाती है, चार वायर वाला, ठीक है। ये देखिए ये दो तो हो गई, तीसरे नंबर पे एक आती है, उसमें दोनों तार ईसीयू से आती है, लेकिन ईसीयू से एक सब में एक जैसी आती है, ठीक है। ये देखें ये एक तार इधर जंक्शन लगा हुआ है, जंक्शन के अंदर से सबको एक ही वायर वही ही मिल रही है, ठीक है। ये देखें उसके बाद दूसरे नंबर पे ये देखें कॉइल्स में एक ईसीयू से आ रही है, एक इसकी, एक इसकी अलग से, इसकी अलग से जा रही है, इसकी अलग से जा रही है, ठीक है, इसकी अलग से जा रही है, इसकी अलग से जा रही है। साथ में ये देखें यानी साथ में कलर कोड भी लिखे हुए हैं। ये देखें ये येलो, वाई जी का मतलब होता है येलो एंड ग्रीन। अगर आपको नहीं समझ आ रही है आप कलर वाले जो गूगल पे जाएं, कलर नेम लिखें तो उधर में जो जो लफ्ज़ आएगा इसमें इन्होंने शॉर्ट लिखा होता है। ये देखें ये लिखा हुआ है वाइट एंड ब्लैक, यानी ये चीज़ें हैं। इसी तरह ये देखें ये ईसीयू मॉड्यूल है, ये ईसीयू मॉड्यूल की wiring है, ठीक है। ये wiring उधर से आ रही है जहाँ जहाँ आ रही है। ये प्रॉपर इस हिसाब से आपको सामने बैठ के एक एक चीज़ देखनी पड़ेगी। उसके बाद क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट की हो रही है, तो अगर आप ये देखें इंजेक्टर की ऐसे ही wiring, जैसे कि ये इन, वो ये देखें इंजेक्टर की wiring है, ये बिल्कुल ये नेक्स्ट पेज पे इंजेक्टर की है। ये इंजन कंट्रोल मॉड्यूल की इधर भी शेप उन्होंने बनाई हुई है इंजेक्टर की कैसे wiring आती है। ये फॉर एग्जांपल फोर इंजेक्टर हैं, एक उनको ईसीयू से मिल रही है, दूसरे नंबर पे ईएफआई रिले से उनको आ रही है, ठीक है। ये देखें ये wiring है, ये चीज़ है, ठीक है। उसके बाद ये ये भी इंजन कंट्रोल मॉड्यूल है। ये कैन कम्युनिकेशन का सिस्टम है जिससे जी सॉरी क्योंकि पाकिस्तान है तो लाइट चली गई है, तो मुझे यूपीएस की वजह से दूसरे रूम में आना पड़ा, ठीक है। तो लाइट मेरे ख्याल में थोड़ी सी कम है। ये देखें ये ये क्रूज़ कंट्रोल और जो ईसीएम के साथ कैन कम्युनिकेशन जो अटैच होती है उसकी wiring है। ऐसे ये दूसरी wiring है।
अगर ये आप गौर से देखेंगे कि ये देखें इसी के रिलेटेड है, ये हर चीज़ इसके अंदर wiring को, मेरा मकसद था कि सिर्फ आपको प्रेशर स्विच आ गया, एसी का प्रेशर स्विच आ गया, ये कलर की कोड है, येलो कलर का, ये सी थर्मोस्टेट है, ये हर चीज़ के मुतालिक एक अलग अलग सिस्टम है। अगर हम वीडियो बनाएंगे, अगर इसको प्रॉपर हम समझने की कोशिश करेंगे तो अगर एसी की हम बात करेंगे तो एसी पे मेरे ख्याल में वीडियो आ जाएगी तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट, उस पर ही टाइम निकलेगा, ठीक है। तो मैंने नॉर्मल तौर पे आपको ये समझा दिया कि उनकी बाइक की बात पे कि अगर आप, उन्होंने बोला था कि हमारे कहने पे आप वीडियोस नहीं बनाते, लोगों के कहने पे वीडियोस बनाते हैं, क्योंकि मैंने ये इंजन कंट्रोल मॉड्यूल की wiring डाउनलोड की है तो इसलिए ये सामने है। अगर आप फिर भी चाहते हैं कि ये जो सामने है इसको carola के बारे में हम प्रॉपर आपको डीलिंग के साथ, यानी प्रॉपर एसी पे अलग से वीडियो बनाऊं, इंजेक्टर पे अलग से वीडियो बनाऊं, अलग से वीडियो बनाऊं, तो फिर इंशाल्लाह आप कमेंट में कमेंट करें तो मैं इंशाल्लाह इस पर अलग अलग तरीके से वीडियो बना दूंगा। और उसके बाद इस पर एक इंशाल्लाह एक वीडियो बनेगी प्रॉपर एक स्टेप बाय स्टेप, तो इंशाल्लाह उस पर आप कमेंट में कमेंट करते रहेंगे किस पे पहले वीडियो बननी चाहिए। ये मेरे पास wiring है, इसको ही मैं लेके चलूँगा एक एक स्टेप बाय स्टेप, तो आप मुझे बता दें, इंशाल्लाह मैं स्टेप बाय स्टेप चलता हूँ। और उसके बाद ज़्यादा अगर कमेंट आते हैं इस वीडियो पे कि आ, आपको Wiring Diagram के मुतालिक एक मुकम्मल एक कोर्स चाहिए, यानी दस पंद्रह वीडियोस हम देख सकते हैं, तो इंशाल्लाह उस पर मुकम्मल मैं एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। Thank you, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान, दुआ में याद रखिएगा। और उसके बाद इसके अबाउट चैनल में जाके चेक करें, एक मेरा दूसरा चैनल है यूट्यूब का, उसको भी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह उस पर ज़्यादातर अपडेट उस पर ही किया करूँगा, क्योंकि ये सिर्फ काम के मुतालिक एक चैनल है एंड बाकी चीज़ें इंशाल्लाह उस पर अपलोड करूँगा, ठीक है। Thank you, अल्लाह हाफिज़। और वीडियो पूरी देखिया करेगा ताकि आपको मुकम्मल एक चीज़ की समझ आ जाए करें।